हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के जालौर सिरोही समाचार में आपका स्वागत है। रेवदर थाना क्षेत्र के गांव से एक विवाहिता के फंदे वाली घटना का बड़ा ही मामला देखने को मिल रहा है। मृतका की शादी एक साल पहले ही हुई थी और मृतका का पति बेंगलुरु में मजदूरी का काम करता है। वह यहां पर सास ससुर और ननद के साथ एक किराए के मकान पर रह रही थी। पुलिस ने मृतका के माता पिता को सूचना दे दी है जो कर्नाटक में रहते हैं। वहीं रेवदर सीआई कपूराराम चौधरी ने बताया कि asava गाँव में किराए के मकान पर रह रही वर्षा गोस्वामी इक्कीस वर्षीय पत्नी प्रवीण गोस्वामी ने घर में ही इस घटना को अंजाम दिया है। घटना की सूचना मिलते ही रेवदर थाने के सीआई दल सहित घटनास्थल पर पहुंचे। उन्होंने घटनास्थल का मौका मुआयना किया और इस घटना की सूचना मृतक के परिजनों को दी है। मृतका के माता पिता कर्नाटक में रहते हैं, जबकि उनके नाना और काका को सूचना देकर बुलाया गया है। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार मृतका का ससुराल dabela amirgarh Gujarat में है, जबकि पीहर हरणी अमरपुरा में है। पुलिस मृतका के परिजनों का आने का इंतजार कर रही है। उनके आने और रिपोर्ट देने के बाद ही अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। वहीं सीआई कपूराराम चौधरी ने बताया कि सबको रेवदर के मोर्चे में रखवाया गया है और कर्नाटक से परिजनों के आने के बाद ही अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। सो दोस्तों, बड़ी खबर थी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते हुए कमेंट में अपनी राय जरूर दें।